अभी जो धीरेंद्र शास्त्री जो bihar में आ रहे हैं, उनका जो विरोध rjd वाला कर रहा है, ये लोग कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा हूं। और इसमें एक Tej pratap yadav जी का ये बयान आया है कि अगर धीरेंद्र शास्त्री आते हैं और bihar में हिंदू मुस्लिम का बयान देते हैं तो उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा और एक उनका कोई संगठन है डी एस एस करके, वो उनको घेरने का काम करेगा। सबसे पहले हम आपसे ये पूछना चाहूंगा कि कोई आदमी bihar में आ रहा है, वो अपना धर्म के प्रचार कर रहा है, तो आप लोगों को दिक्कत क्या है?
कोई दिक्कत नहीं है।
तो फिर जो धीरेंद्र शास्त्री आ रहा है bageshwar dham के, तो आपके जो नेताजी हैं Tej pratap yadav जी, वो उनको गिरफ्तार करने के लिए घेरने के बात करें, क्या है?
देखिए, उनका जो संदेश है सभी युवाओं को समझने की बात है, और मीडिया साथियों से मेरा विनती है कि उस बात को आप समझिए कि उनका कहना क्या है।
जी जी
ये देश जो है, हिंदुस्तान जो है, धर्मनिरपेक्ष देश है।
हम्म।
इसमें धार्मिक एक धर्म के व्यक्ति नहीं रह सकता है, सभी धर्म को मानने वाले लोग यहां रहते हैं।
अच्छा, सभी धर्म के लोग मानने वाले हैं, तो ये संविधान आजादी देता है कि आप अपने धर्म को प्रचार प्रसार कर सकते हैं।
आप प्रचार कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप किसी दूसरे धर्म को तो नीच मत दिखाइए। आपका धर्म सर्वश्रेष्ठ है, ये मानिए, सब कोई मान रहा है, हम हिंदू हैं, हम अपने घर पे पूजा करते हैं, सबको पता है। लेकिन इसमें कहने की क्या जरूरत है कि हम ही हिंदू के ठेकेदार हैं?
तो कहते हैं कि हम ही हिंदू का ठेकेदार हैं।
बिल्कुल, उनका देखते हैं बाबा ऐसे ऐसे थप्पड़ मार के कहते हैं। उनका रोल जो होता है ना, एक नाच का जो जोकर करता है ना, वही जोकर का काम करता है पाखंडी बाबा।
नहीं नहीं नहीं, देखिए वो आते हैं, वो अपना किसी का भी कोई भी समस्या हो उसको देखते हैं और उसका समाधान बताते हैं। तो ये दिक्कत क्या हो रही है आप लोगों को? कोई आ रहा है आपके bihar में, कोई परेशान है, दिक्कत है उसको, तो यदि उसको आ, तरीका बता देंगे उस समस्या से निकलने के लिए, तो ये दिक्कत हो जा रही है आप लोगों को।
कोई दिक्कत नहीं है। एक तो लड़की पहले से भी बता रही थी कि वो, वो क्या है, मनोवैज्ञानिक का खेल है, आपके दिमाग में आपके दिल में क्या चल रहा है उसी को बयान करते हैं, उसी को आप पर्चा लिख के आपको दिखा देते हैं। तो आज तक न्यूज पर एक लड़की भी आई थी जो जादूगर है शायद,
हाँ, सुहानी मैजिशियन है, सुहानी सिंह।
हाँ, वो सब दिखा चुकी है। तो वो कहेगी कि हम हिंदू तो के ठेकेदार हैं, हम आपको जादू टोना करके दिखा देते हैं, आपकी मन की बात हम जान लेते हैं, पत्थर रख देंगे, पूजा चढ़ाइए यहाँ पे, वो भी करोड़पति बन जाएगी।
हम्म।
नहीं, बाबा का रास्ता अलग है और हमारा धर्म अलग है। हमारे गीता में लिखा है कि सभी धर्म हमारे लिए बराबर है।
तो बाबा का कौन सा रास्ता हो गया?
बाबा का वही रास्ता है जो नौ सौ करोड़ को नौ हजार कैसे बनाया जाए, बाबा का यही रास्ता है। आज
मतलब ये क्या, ये आरोप क्या लगा रहे हैं कि नौ सौ का नौ सौ करोड़ रुपया बनाने का?
बाबा छब्बीस साल के उम्र है मात्र बाबा का, और बाबा नौ सौ करोड़ के मालिक है।
जी। हम्म।
उस पर बहुत बड़ा आरोप भी लगा, बयान भी दिए हैं। तो मेरा केंद्र सरकार से मैं अपने माध्यम से भी वीडियो बना के बोला कि जिस प्रकार से हमारे नेता के ऊपर आरोप लगता है कि तेजस्वी जी कैसे करोड़पति बन गए, कैसे उनकी दिल्ली में फ्लैट है, तो इस बाबा के ऊपर आरोप लगा तो बाबा के ऊपर C B I, E D raid नहीं मारेगी क्या? एक सिर्फ बीजेपी के एजेंट के रूप में काम करेंगे तो इनको संरक्षण मिलता रहेगा।
अच्छा, एक बात बताइए, ये Tej pratap yadav का जो संगठन है डी एस एस, ये कौन सा संगठन है, इसका फुल फॉर्म थोड़ा सा आप बताइए।
डी एस एस जो है हमारे बहुत पहले से चलते आ रहा है, मतलब सात आठ साल पहले इनका स्थापना किए थे हमारे माननीय मंत्री Tej Pratap जी। बीच में किसी कारणवश संगठन भंग हुआ था, फिर संगठन का गठन हुआ है। डी एस एस का यही है धर्मनिरपेक्ष सेवक संघ, जो है सभी धर्म के लोग उस संगठन में रहेंगे और एक संदेश देने का काम करेंगे, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हम है आपस में भाई भाई। इस नारा के साथ हमारा हिंदुस्तान बढ़ेगा, इस नारा के साथ हमारा bihar बढ़ेगा। और जो राजनीति का जो जरिया होता है, राजनीति में तो हम धर्म को अलग रखें। आप देखिएगा दो हज़ार बीस के चुनाव से पहले आपके bihar में भी, हमारे bihar में भी हिंदू मुस्लिम हुआ करते थे, मंदिर मस्जिद के नाम पर यही बीजेपी वाले वोट लेते थे। लेकिन दो हज़ार बीस में हमारे एक देश के bihar के एक युवा आया और रोजगार का, नौकरी का, शिक्षा का बात करने के मजबूर किया इस बीजेपी को, उस एजेंट पर काम किया। आज उसी एजेंडा को लेकर हमारे हिंदुस्तान में पूरे जगह नीतीश कुमार जी, tejashvi yadav जी विपक्ष को लीड कर रहे हैं। और आने वाला समय में, में जो होगा, bihar एक अच्छा संदेश देने जा रहा है। और bihar वही क्रांतियों का धरती रहा है जो प्रथम राष्ट्रपति हम, हमारे राष्ट्र राजेंद्र प्रसाद जी हुआ करते थे। प्रथम हमारे देश के जो यहां से गांधी जी का जो दर्जा दिया गया है, ठीक है, बापू का जो कर्जा दर्जा दिया गया है, वो हमारे इस चंपारण से आते हैं।